पीपल के वरक्ष की पूजा हम शनी देव को प्रसन करने के लिए करते हैं पर क्या आपको पता है कल्यूप के अंदर पीपल पर श्री हरी विश्णु जी का और मा लक्ष्मी जी का साक्षात निवास होता है खास करके शनीवार के दिन श्री हरी विश्णु जी पीपल के उपर अपना वास करते हैं और मा लक्ष्मी के साथ अपना आश्रिवाद अपने सभी भक्तों को प्रदान करते हैं कल्प वक्ष की तुलना की गई है पीपल की कल्यूप के अंदर स्वयम श्री कृष्ण ने भी अपनी गीता के अंदर बहुत कुछ बताया था पीपल के पारे में पीपल एक ऐसा वरक्ष है जहां पर सभी प्रकार के देवी देवताओं के साथ-साथ नाना प्रकार के गण, पिशाच, जिन भूतनी, शाकनी, अन्य भी ऐसे नेगेटिव सोर्स वहां पर वास करते हैं परंतु क्या आप ये जानते हैं कि आपके घर की सम्रद्दी, आपके जीवन की प्रगती और आपके ग्रहों को शान्त करने का एक मात्र तरीका पीपल का पेड़ हो सकता है, पीपल के पत्ते के कुछ अचुक उपाए, जिससे आप किसी को भी अपना बना सकते हैं, धन की प्राप्ती कर सकते हैं, जीवन में आए कस्टों से निवारन पा सकते हैं, उठाए कॉपी पैन और लिख लिजे अपनी सार्थी के सटिक उपाए मैं आपके अस्टोलाजर हूँ, वास्तो शास्त्री हूँ, चेहरा भी परती हूँ, आवास भी परती हूँ और हातों की लकीरे भी पढ़ लेती हूँ, लेकर उससे पहले आपके सार्थी हूँ, इसलिए आपके जीवन में आस पास में जितनी चीजें हैं, उनी को लेकर करने चली आती हूं मेरी रिसर्च दिन पर दिन बढ़ती जा रही है और ऐसी चीजों को लेकर आती जा रही है जिसे हमें बहुत कम मेहनत के साथ सफलता प्राप्त हो जाए पीपल का पत्ता मेरी उसी रिसर्च का एक बहुत बड़ा भाग है जिसके बारे में मैं आज आप से अब करने आए हूं शनिवार के दिन एक पीपल का पत्ता घर में ले आई है थोड़ी देर उसको हल्दी के पानी में दूबह के रख दीजे पीपल का पत्ता तोडएंगे नहीं जो गिरावा होगा वही लेक्राइंगे कटा नहीं होना चाहिए साबुत पीपल का पत्ता हमे अपना नाम और यह किस से लिखेंगे आप हल्दी से तत्पशाथ आप उसको अपने घर में किसी भी मूर्ती के नीचे या किसी भी फोटो के नीचे आप उसे छुपा कर रख देंगे मूर्ती के पीछे भी रख सकते हैं तस्वीर के पीछे भी रख सकते हैं आप 21 दिन तक उस इच्छा भी पून होनी लगेगी लेकिन जब तक आप ये पीपल का पत्ता रखते हैं तब तक आपको सुभा जल्दी उठकर अपने घर के अंदर पूचा पाठ करना है और रात को संध्या के समय भी आपको पूचा पाठ नित्य नियम रूप से करना है घर में घी का दीपक जलना अनिवारया है और घी का दीपक जलाते समय एक केसर की पत्ती उस घी के दीपक में जरूर डाल दीजेगा मन वांशित इच्छा पून होने का एक मात्र छोटा सा उपाय दे रही हूं करके देखिए इसका फल आपको जरूर बहुत लाब प्रत मिलने वाला है चलिए को को आपसे प्याल नहीं है कोई आपकी बात मान ही नहीं रहा चाहिए वो आपका बॉस हो चाहिए वो आपके घरवाले हो चाहिए वो आपका भाई हो चाहिए आपका पती हो चाहिए आपका बेटा हो चाहिए आपकी बहु हो कौन सा रिष्टा मैं नहीं जानती लेकिन एक व किसी को प्रेम समझ नहीं आता इसलिए हमें उसको प्रेम समझाने के लिए कुछ ऐसे प्रयास करने पड़ते हैं जिससे वो हमारे प्रेम की कदर करने लगे रिष्टा कोई भी हो मैं नहीं जानती भाव अच्छे होने चाहिए इस चीज को कभी भी किसी और की पत्नी या किसी और के पती को वश्मे करने के लिए मत कीजेगा जबरदस्ती किसी के साथ गलत रिष्टे और समंध बनाने के लिए इस प्रयोग को मत करिएगा वरना ये उल्टा आपके उपर विनाशकारी प्रयोग साबित हो जाएगा क्या करना है आपको सुमवार के दिन पीपल के पत्त करना चाते हैं जिसको भी आप अपने पास बुलाना चाते हैं जिसको भी आप अपने प्रेम की प्रती आकरशित करना चाते हैं वो आपके प्रेम का जरूर सार को समझेगा और आपके प्रती आकरशित जरूर होगा मनों कामना जरूर बोल के आईएगा वही पीपल का पत्त का विवाह नहीं हो पा रहा है तो यह माय कर सकती है अपने बच्चों की आगे के विवाहिक जीवन को सफल करने के लिए और सुक शांती लाने के लिए और उनका विवाह शिग्र हो जाए उसके लिए यह प्रयास करें क्या करना है आपको आपको ग्यारा खर्जदे यानि कि ग जीवन में धनका अभाव हो रहा है आपके घर में कहीं ना कहीं नाकारत्मक शक्तियों का बढ़ता जा रहा है बहुत दुश्प्रभाव और आपके जीवन में अचानक से सब कुछ बहुत घुटा-घुटा और बहुत बंधा-बंधा सा महसूस होने लगा है जीवन स्टक सा ह हो गया है आगे बढ़ ही नहीं पा रहा है ना प्रमोशन मिल रहा है ना सेलरी बढ़ रही है ना हमारी पैसे में व्रदी हो रही है करजा बढ़ता जा रहा है पैसे के श्रोत कटम हो गए है और कहीं से कोई भी इंकम का सोर्स दिखाई ही नहीं दे रहा है तो हमें क्या करना चाहिए बहुत सरल सा उपाय बताने जा रही हूं करके देखेगा आपके जीवन में इस से बदला जरूर आएगा ग्यारा मंगलवार पीपल के पत्ते के उपर हल्दी से या फिर चंदन से श्री राम लिखिए और उसके उपर एक गोमती चक्र और थोड़ी सी मसूर की दाल रखकर श्री हनुमान जी के मंदिर में जाकर चड़ा आईए हनुमान बाबा आपके सारे कस्टों से आपको बाहर निकालेंगे और आपके उपर कितना भी करजा हो पैसे की कितनी भी दिक्कत हो प्रमोशन नहीं हो रहा हो देखेगा आपका काम जरूर बनने लगेगा बहुत चोटी चोटी फायदेमन चीज़े थी जो मैंने आज आपको बताई है कुछ और चीज़े जो मैं हमिशा आपको बताती हूँ जैसे कि पीपल के पेड की पूजा निरंता रूप से करनी चाहिए लेकिन पीपल के पेड की पूजा सिर्फ शनिवार के दिन होती है बा जही न कहीं पितरदोश से भी मुक्ती दे देते हैं तो चलिए आज के लिए बस इतना ही लेकिन जाने से पहले आपको टिप आफ दा दे देती हूँ और आपको साथ में वास्तु टिप भी दे जाती हूँ टिप आफ दे बता देती हूँ आपको अगर आपके घर में बच्चे बहुत जिद्धी हैं बच्चे आपकी बात बिल्कुल नहीं मानते बहुत मनमानी करते हैं दस बार बुलाओ तब एक बार आते हैं अगर बच्चे आपको अंसुना कर रहे हैं तो आपको क्या करना चाहिए बच्चों के कमरे के बाहर आपको चारो तरफ यानि कि जो उनका पूरा गेट होता है उसके चारो तरफ हल्दी से लाइन खीच देनी चाहिए एक पीले रंग की लाइन हल्दी से खीच दीजे और साथी साथ में उनके गेट पर कपूर लगातार तीन दिन तक जलाना चालू कर दीजे देखेगा बच्चे का मन जाएगा भाव बदल जाएगे मांसिक स्थिति बदल जाएगी और उसका आपके प्रतिलगाव बढ़ जाएगा अगर आपके घर के अंदर धन का अभाव है, कलेश है और दुख इसी भी रूप में अगर आपके घर में वास कर गए हैं खास करके अगर बिमारियां बहुत जादा हो गई हैं तो आपको क्या करना चाहिए आपको हरे पत्ते का फलदार जिस हरे पत्ते में फल लगते हों फलदार एक पौधा लेकर अपने घर के नौर्थ वेस्ट में लगा देना चाहिए आपके घर से ये तकलीफें बहुत जल्द ही जाने लगेंगी और आपको बहुत सुख प्राप्त होगा आज के लिए बस इतना ही ठाको जी के आशिरवाद के साथ आज के लिए आपसे इजाज़त चाहती हूँ फिर आउंगी कुछ नया कुछ अलग कुछ अद्बुत लेकर तब तक के लिए मुस्कुराते रहिएगा फिर चाहती होगा सार्थी मात्रिश्ला जόतिश के क्शेत्र में विश्व विभ्यात ताम है जोतिश शास्त्र में PhD मात्रिशिला पिछली 22 वर्षों से जोतिश की सभी परंपराकत विधाओं के साथ साथ अनेक दुरलब गुड़ विधाओं जैसे परचाई एवं लवस के अध्यन से अपनी सटीक भविश्यवानी और पूर्वानुमान के लिए विख्यात हैं अपने उपायों द्वारा लाखों लोगों का जीवन सवार्चुकी मात्रिशिला लगातार 2016 से जोतिश विभूशन अवोर्ड प्राप्त कर रही है साल 2018 में उन्हें उत्राखंड के मुख्य मंत्री त्रिवेंद्र सेंग रावत ने जोतिश विभूशन अवोर्ड से सम्मानित किया था और साल 2016 में उन्हें राजस्थान में बेस्ट अस्ट्रोलजर के अवोर्ड से नवाजा जा चुका है बेस्ट उन्हें राजस्ट उन्हें उन्हेंड़का कर आपड़के लिए मुख्याओवण जिन्हें त्राखंगरके और से 5 अवाज़का है